You are again welcome in my YouTube channel. So this is me Neeraj Verma. So आज के वीडियो लेक्चर में हम high voltage direct transmission I mean high voltage direct current transmission पढ़ेंगे। देखिए इससे पहले हमने एसी के बारे में पढ़ा था कि एसी पे ट्रांसमिशन होता है, लेकिन हम आज डीसी के बारे में पढ़ेंगे, डायरेक्ट करंट ट्रांसमिशन, वो भी high voltage पे। सो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग सोच रहा सा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए एंड आफ्टर that share भी कीजिए। सो बिना समय को गंवाए हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। सो देखिए जैसे कि हमने बताया कि high voltage high voltage क्या बोलते हैं, sorry high voltage direct current transmission है। देखिए तो high generally AC is economical for generation and utilization. देखिए जहाँ जनरेशन होता है वहाँ पे जानते हैं कि अल्टरनेटर का यूज होता है, हमने पहले ही बताया, तो वहाँ पे एसी जो होता है वो परफेक्ट होता है, इकोनॉमिकली होता है, मतलब सस्ता होता है। बट फॉर लॉन्ग ट्रांसमिशन, अगर लंबा ट्रांसमिशन कर रहा हो, बहुत लंबा, तो high voltage direct current is economical. तो हाई करंट डीसी इकोनॉमिकल होता है। मतलब सिंपली हम बता दें कि अगर शॉर्ट डिस्टेंस है, शॉर्ट डिस्टेंस है तो एसी प्रीफर कीजिए, एसी अच्छा होता है, ठीक है। लेकिन लॉन्ग ट्रांसमिशन, लॉन्ग ट्रांसमिशन के लिए डीसी परफेक्ट होता है। इसका मतलब कंपेयर भी है, हम कंपेयर अगले वीडियो लेक्चर में करने वाले हैं। सो इसमें तो आपने समझ गया कि जनरली जो है एसी जो है इकोनॉमिकल होता है जनरेशन एंड यूटिलाइजेशन के लिए, जहाँ हम यूज करते हैं और जहाँ प्रोडक्शन होता है इलेक्ट्रिसिटी का। बट लॉन्ग ट्रांसमिशन के लिए कौन अच्छा होता है, high voltage direct current, ठीक है। तो फॉर एच वी डी सी से बोलते हैं high voltage direct current. On sending end we use converting sub substation rectifier. देखिए कैसे मतलब ट्रांसमिशन किया जाता है, तो सबसे पहले देखिए जनरेशन होता है, जनरेशन होता है तो जनरेशन हो जनरेशन तो एसी पे होता है, हमने पहले ही बताया जनरेशन एसी पे होता है। उसके बाद एक रेक्टिफायर लगाते हैं जो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, राइट। उसके तुरंत बाद हम मतलब उसके बाद ट्रांसमिशन होता है डीसी पे। डीसी पे ट्रांसमिशन होने के बाद जहां हमें यूटिलाइजेशन मतलब लेना होता है वहाँ पे हम इन्वर्टिंग सब स्टेशन लगाते हैं। इन्वर्टिंग सब स्टेशन मतलब ये क्या करता है, they are use to convert DC into AC. Inverter means inverter DC को एसी में कन्वर्ट कर देता है, और ये कन्वर्टर, कन्वर्टर जो है रेक्टिफायर के नाम से जानता है, जाना जाता है, और इन्वर्टिंग जो है वो कन्वर्टर के नाम से जाना जाता है, राइट। तो यही प्रोसेस है, इसको फिगर से हम आपको समझा देते हैं। देखिए कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट, हाँ देखिए फिगर, तो ये फिगर समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे एकदम मतलब बहुत अच्छे से फिगर से आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाते हैं, क्योंकि जनरेशन हुआ, जनरेशन के तुरंत बाद हमें स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाना पड़ता है high voltage करने के लिए, राइट। तो हमने high voltage कर दिया। उसके बाद हमने बताया कि रेक्टिफायर का यूज करते हैं। रेक्टिफायर किस लिए, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, क्योंकि हम यहाँ पे एच वी डी सी पढ़ रहे हैं, high voltage direct current, right, high voltage direct current. तो एच वी डी सी का यूज करके हमने क्या कर दिया, एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दिया। अब H D H V D C से हमें ट्रांसमिशन हो रहा है, देखिए यहाँ पर ट्रांसमिशन हो रहा है, इसलिए हमने डैश ऐसे रिप्रेजेंट किया है क्योंकि यहाँ पे ट्रांसमिशन हो रहा है, right. Long transmission, long long transmission हो रहा है। उसके बाद फिर जहाँ हमें मतलब लेना होता है इलेक्ट्रिसिटी को मतलब कंज्यूम करना होता है, वहाँ पे इन्वर्टर लगाते हैं, जो कि डीसी को एसी में फिर कन्वर्ट करता है। क्योंकि आपने पहले ही पढ़ा कि जो जनरेशन होता है और यूटिलाइजेशन होता है वो दो, दोनों किस पे मतलब इकोनॉमिकल होते हैं, ये एसी पे। तो इसलिए जहाँ हमें लेना होता है, बिजली खपत करना होता है, फिर डीसी को एसी में कन्वर्ट करके स्टेप डाउन करते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो high voltage आ रहा है, high voltage देखिए high voltage step down करके फिर हम यूटिलाइज कर लेंगे। सो अब देखिए इसके बाद कंपेरिजन पढ़ना है, तो ये नेक्स्ट भी लेक्चर पढ़ेंगे, comparison of AC AC and DC transmission. इसमें कंपेरिजन क्या है, मतलब लॉन्ग ट्रांसमिशन पे क्यों एसी प्रीफर किया जाता है, इसके इसका पीछे मतलब इसके पीछे रीजन है जो कि हम अगले वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। देख लीजिए पहले नोट्स प्रिपेयर हो गया है। So of, of course if you like this uh, session, I mean this lecture, then don't forget to like, share and subscribe. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you.